Hello friends, welcome to my channel. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे। और आज का जो टॉपिक है बहुत ही दमदार है और ज़्यादा समय मैं आपका नहीं लूँगा, लेकिन इस वीडियो से आपकी एक से दो नंबर जो है CTET के पेपर में आ सकते हैं। और कन्फ्यूजन बहुत होती है, इसी वजह से कन्फ्यूजन को मैं दूर करूंगा इस वीडियो में। अभिसारी चिंतन और अपसारी चिंतन के बारे में इस वीडियो में बात होगी और चिंतन का स्वरूप हेम्परे के अनुसार क्या होता है उस पर बात होगी। तो बिना समय गवाए शुरू करेंगे अपना वीडियो। वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, ठीक है। तो शुरू करते हैं।
छोटा सा वीडियो होगा लेकिन CTET के एग्ज़ाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। अगर ये पढ़ लेते हैं ये वीडियो मेरा, तो अभिसारी चिंतन और अपसारी चिंतन की जितनी भी कन्फ्यूजन है आपको नहीं रहेगी। तो बिना समय गवाए हुए शुरू करते हैं। अभिसारी चिंतन होता क्या है, Convergent thinking होती क्या है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये। देखिए, सबसे पहले इसकी विशेषता होती है कि एक समस्या का केवल एक हल इसमें होता है। एक समस्या का केवल एक हल, यानी एक प्रश्न का केवल एक ही उत्तर होगा। एक समस्या होगी तो उसका केवल एक ही समाधान होगा। उदाहरण के लिए मैं आपको उदाहरण देता हूं, एग्जाम्पल। जैसे आपसे कहा जाए कि दो में दो जोड़िए तो क्या आएगा, यानी आपके लिए ये एक समस्या है और इसका आप केवल एक ही उत्तर बता पाएंगे, यानी चार आएगा। तो एक समस्या का केवल एक हल जो है ये अभिसारी चिंतन में होता है, ठीक है। यानी Convergent thinking में जो है एक समस्या का केवल एक ही हल आता है। दूसरी विशेषता है, देखिए यह चिंतन जो होता है बुद्धि से जुड़ा हुआ होता है, यानी ये किससे जुड़ा हुआ होता है, इंटेलिजेंस से जुड़ा हुआ होता है। तीसरी इसकी बहुत ही महत्वपूर्ण विशेषता है, यह जो है बद्ध चिंतन होता है। बद्ध चिंतन मतलब क्लोज्ड thinking. क्लोज्ड thinking, इसमें क्या होगा, क्लोज्ड thinking मतलब कि आप एक समस्या का केवल एक ही हल जो है ढूंढ सकते हैं, उसके अलावा कोई भी हल जो है नहीं मिलेगा, ठीक है। जैसे एक और आपके लिए उदाहरण है, आपसे कहा जाए कि भारत के प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे, तो आप ये तो नहीं बताएंगे जो है कि चार प्रधानमंत्री थे, तो आप बताएंगे कि पंडित जवाहरलाल नेहरू जी प्रधानमंत्री थे। तो मतलब एकदम जो है बंधा हुआ सोच सकते हैं, कुछ इधर उधर का अपने पास से नहीं जोड़ सकते हैं। तो अभिसारी चिंतन ऐसा चिंतन होता है जिसमें एक समस्या का केवल एक हल होता है, यह बुद्धि से जुड़ा हुआ होता है, यह क्लोज्ड thinking यानी बद्ध चिंतन होता है, ठीक है। तो उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा।
अभी हम लोग चिंतन पढ़ रहे हैं, उसके बाद जो है चिंतन मतलब अभिसारी अपसारी चिंतन पढ़ रहे हैं, उसके बाद चिंतन का स्वरूप पढ़ लेंगे तो छोटा सा वीडियो जो है हमारा बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाएगा। दूसरा जो हमारा चिंतन है इसे कहते हैं अपसारी चिंतन। अपसारी चिंतन कहते हैं, मतलब जिसको हमें पढ़ना है अपसारी चिंतन, जिसे Divergent ThinkingctetCTET2024 कहते हैं। Divergent ThinkingctetCTET2024 ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, आइए इसके बारे में जान लेते हैं। देखिए, अपसारी चिंतन वह चिंतन होता है जिसमें, जिसमें व्यक्ति एक समस्या समाधान के लिए कई विकल्पों का प्रयोग कर सकता है, कई विकल्पों का प्रयोग कर सकता है, यानी एक समस्या के बहुत सारे समाधान खोज सकता है। ठीक है, यहाँ पर समस्या होगा, एक समस्या के कई समाधान खोज सकता है। ठीक है, ये जो चिंतन होता है ये सृजनात्मक चिंतन होता है। कैसा चिंतन होता है? सृजनात्मक चिंतन होता है। ठीक, और ये चिंतन जो होता है ये मुक्त चिंतन होता है। कैसा चिंतन होता है? मुक्त चिंतन होता है, यानी आप इसमें कुछ भी जो है मतलब किसी भी प्रकार से प्रश्न का उत्तर दे, दे सकते हैं। यह ओपन thinking भी कहलाता है। ठीक है, उदाहरण के लिए जैसे आपको बताना है कि पेड़ों के पांच लाभ बताइए, तो जरूरी नहीं है कि एक व्यक्ति जो है पेड़ों के वही लाभ बताएगा जो दूसरा बताएगा। तो अपसारी चिंतन ऐसा चिंतन होता है जिसमें समस्या समाधान के लिए बहुत सारे विकल्प होते हैं। अपसारी चिंतन में व्यक्ति जो होता है सृजनात्मकता प्रदर्शित करता है, यानी एक प्रश्न को बहुत तरीके से लिख सकता है। ठीक है, यह ओपन thinking होता है। ठीक है, तो एग्जाम में कैसे प्रश्न आता है? एग्जाम में दोनों से जुड़े हुए प्रश्न जब आते हैं तो आप लोग भूल जाते हैं कि किसका क्या जवाब होगा। तो मैंने आपको बता दिया है, आप लोग याद रखिएगा कि Divergent ThinkingctetCTET2024 में क्या होता है और अभिसारी चिंतन यानी convergenttthinking में क्या होता है। ठीक है, जैसे आपके लिए छोटा सा प्रश्न मैं दे रहा हूँ, अगर आप ये कर लेंगे तो कोई भी दिक्कत आपको नहीं होगी एग्जाम में। आपके लिए प्रश्न है कि अपसारी चिंतन की विशेषता नहीं है। अपसारी चिंतन की विशेषता नहीं है। ठीक है, जैसे पहला आपके पास ऑप्शन है यह सृजनात्मकता से जुड़ा हुआ है, सृजनात्मकता से जुड़ा है। ठीक, एक समस्या के बहुत सारे हल, एक समस्या इक्वल्स टू बहुत सारे हल, बहुत हल, ठीक है। और आपका तीसरा जो है यह बद्ध चिंतन है। चौथा है आपका यह मुक्त चिंतन है। तो अब बताएं जो है इसका क्या जवाब होगा। अगर आपने सही से पढ़ा होगा तो आप जान जाएंगे। तो अपसारी चिंतन की विशेषता नहीं है बद्ध चिंतन। अपसारी चिंतन सृजनात्मकता भी रखता है, एक समस्या के बहुत सारे हल भी रखता है और इसमें मुक्त चिंतन भी होता है, ठीक है। तथ्यों में कुछ नया जोड़ करके निष्कर्ष निकाला जाता है, जबकि अभिसारी चिंतन में तथ्य दिया होगा एक ही और उसका एक ही निष्कर्ष निकलता है, ठीक है। तो ये छोटा सा जो था अभिसारी चिंतन और अपसारी चिंतन, ये खत्म हुआ। अब हम लोग जानेंगे चिंतन का स्वरूप क्या होता है, चिंतन होता क्या है, चिंतन का स्वरूप मतलब वही चीज़ है कि चिंतन जो है क्या होता है। चिंतन क्या होता है, जब हम सोचना शुरू करते हैं वही चिंतन होता है। लेकिन चिंतन का स्वरूप जान लेते हैं। स्वरूप जो है हैम्प्रे क्या कहते हैं, हैम्प्रे जो है ने चिंतन के स्वरूप के बारे में कुछ तथ्य दिए, ठीक है। अब एग्जाम में CTET के आ जाए कि हैम्प्रे ने जो है चिंतन के बारे में निम्न में से कौन सा तथ्य नहीं दिया है, तो आप क्या करेंगे, आपको पता ही नहीं होगा। तो आइए जान लेते हैं उसे। पहला तथ्य बताया कि चिंतन समस्या आने पर प्रारंभ होता है। चिंतन समस्या आने पर क्या होता है, आने पर प्रारंभ होता है, यानी स्टार्ट होता है। ये आपका पहला तथ्य बताया। दूसरा बताया चिंतन में पूर्व अनुभव सम्मिलित होते हैं। चिंतन में पूर्व अनुभव जो है क्या होते हैं, सम्मिलित होते हैं, ठीक है। ये दूसरा तथ्य बताया। तीसरा तथ्य बताया चिंतन में भाषा का महत्व होता है। काहे का महत्व है, भाषा का महत्व होता है, ठीक है। चौथा तथ्य बताया कि चिंतन में प्रतीक यानी सिंबल्स और प्रतिमाओं, प्रतिमाओं का यानी इमेजेस का भी प्रयोग होता है।
ठीक है, तो हेम्प्रे ने ये चार तथ्य बताए थे, आप लोग रट लीजिए कि चिंतन समस्या आने पर प्रारंभ होता है, पूर्व अनुभव चिंतन में सम्मिलित होते हैं, चिंतन में भाषा का बहुत महत्व होता है, चिंतन में प्रतीक और प्रतिमाओं का यूज होता है। उम्मीद है छोटा सा वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, जिससे आप CTET में अच्छे अंक ला पाएँ। Thank you.